एवरीवन, आज से पहले जो क्लास मैंने ली थी नर्वस सिस्टम की आपको, वो मैंने तीन पार्ट में डिवाइड की, ठीक है। तो कितने तीन पार्ट में आपको पढ़ाया है, तीनों पार्ट में आपको डिटेल में नर्वस सिस्टम पढ़ने को मिल जाएगा। लेकिन अगर हम बात करें नर्वस सिस्टम में मेन मेन चीज़ें क्या हैं जो आपको पढ़नी ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, उसके लिए मैंने एक वन शॉर्ट वीडियो यानी कि एक ही शॉर्ट में सब कुछ पढ़ा दिया, ठीक है, आज की क्लास में। तो अगर आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में ही जानना है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आज की क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नर्वस सिस्टम के बारे में। तो जो नर्वस सिस्टम होता है, अगर हम बात करें इसकी, तो नर्वस सिस्टम की जो ओरिजिन है कहाँ से हुई है, इसकी ओरिजिन जो है वो है एक्टोडर्मल, ठीक है, एक्टोडर्मल इसकी ओरिजिन होती है, ठीक है, इसके ओरिजिन एक्टोडर्मल होती है। और नर्वस सिस्टम जो होता है, ये सिस्टम जो होता है पूरी बॉडी में फैला हुआ, ठीक है। और नर्वस सिस्टम जो होता है वो नर्व सेल से मिलकर बना है। किससे बना होता है ये? नर्व सेल से मिलकर बना होता है। अगर बात करें मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी कोशिका यानी कि सेल कौन सा होता है, तो वो नर्व कोशिका ही सबसे बड़ी होती है, ठीक है, क्योंकि ये पूरे बॉडी में फैली होती है, ठीक है। और सबसे मेन चीज़ ये आता है कि जो नर्वस सिस्टम होता है इसका स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या होती है। तो जो नर्वस सिस्टम होती है उसकी स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या होती है? न्यूरॉन होती है। क्या होती है? न्यूरॉन होती है। न्यूरॉन जो होता है एक मनुष्य में लगभग 80 से 100 बिलियन तक की इनकी संख्या होती है। कितनी होती है? 80 से 100 बिलियन न्यूरॉन क्या होते हैं मनुष्य के शरीर में लगभग पाए जाते हैं, ठीक है। तो नर्वस सिस्टम की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यानी क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई क्या होती है? न्यूरॉन होती है, ठीक है। न्यूरॉन का स्ट्रक्चर एक बार बना के मैं आपको दिखा देती हूँ कैसा होता है न्यूरॉन। स्ट्रक्चर बनाना सीखते कैसे बनता है। ये होता है न्यूरॉन का स्ट्रक्चर, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर इसका बना होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें न्यूरॉन के स्ट्रक्चर की, तो ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर सेंटर में क्या होता है, ये होता है न्यूक्लियस, ठीक है। सेंटर में क्या होता है? न्यूक्लियस होता है। जैसे साइक हम लोग सेल पढ़ते हैं, सेल, सेल के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियस पाया जाता है। यहाँ पे क्या होता है? न्यूक्लियस होता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है? ये होता है न्यू, क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं साइटॉन, ठीक है, इसको बोलते हैं साइटॉन। और यहाँ पर क्या पाया जाता है? निसल्स ग्रेन्यूल पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? निसल्स ग्रेन्यूल पाए जाते हैं, याद रखिएगा इस चीज़ को। तो यहाँ पर निसल्स ग्रेन्यूल्स होते हैं। और ये जो आपको सीधी लाइन दिखाई दे रही है इसको बोलते हैं एक्सॉन। क्या कहते हैं इसको? एक्सॉन कहते हैं। ये साइटॉन और एक्सॉन, जहाँ से एक्सॉन स्टार्ट होता है उसको बोलते हैं एक्सॉन हाइलॉक। क्या कहते हैं इसको? इसको बोलते हैं एक्सॉन हाइलॉक, यानी कि साइटॉन के बाद जहाँ से एक्सॉन स्टार्ट होता है उसको बोलते हैं एक्सॉन हाइलॉक बोलते हैं, ठीक है। ये स्पेलिंग थोड़ी गलत होगी, मैंने एक्सॉन ही लिख दिया। तो एक्सॉन क्या हो जाएगा? हाई लॉक हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा जहाँ से ये निकलता है। वो ये न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में हम बात कर लेते हैं न्यूरॉन का। ये जो पूरा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये अगर हम बात करें तो ये सेंटर वाला पार्ट जो होता है वो होता है साइटॉन। क्या होता है? ये पूरे पार्ट को बोलते हैं साइटॉन, ठीक है। और ये जो आपको स्ट्रक्चर निकले हुए दिखाई दे रहे हैं इसको बोलते हैं डेंड्रॉन बोलते हैं, ठीक है। डेंड्रॉन से क्या निकलते हैं? डेंड्राइट्स निकले होते हैं, ठीक है। और सेंटर में क्या होता है? ये ग्रीन कलर का दिख रहा होगा आपको, ये न्यूक्लियस है, ठीक है। इसी न्यू और इसी जो साइटॉन वाला पार्ट होता है, साइटॉन वाले पार्ट में क्या पाए जाते हैं? निसल्स ग्रेन्यूल पाए जाते हैं।
क्या होते हैं? निसल्स ग्रेन्यूल पाए जाते हैं, ठीक है। निसल्स ग्रेन्यूल का मतलब होता है कि किससे मिलकर बने होते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और राइबोसोम से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। किससे मिलकर बने होते हैं निसल्स ग्रेन्यूल? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, आपने पढ़ा होगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और किससे मिलकर बने होते हैं? राइबोसोम से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। राइबोसोम पता है आपको क्या करता है? प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है वो रफ वाला होता है, ठीक है, यानी कि इस पर क्या पाए जाते हैं? राइबोसोम पाए जाते हैं। तो ये बात तो क्लियर होगी कि यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? निसल्स ग्रेन्यूल। ये प्रश्न आ जाता है कि न्यूरॉन में निसल्स ग्रेन्यूल कहाँ पाए जाते हैं? तो साइटॉन में पाए जाते हैं, ठीक है। फिर जहाँ पर एक्सॉन, अब देखिए साइटॉन यहाँ खत्म और यहाँ से एक्सॉन ओरिजिन हो रही है, एक्सॉन यहाँ से यहाँ तक का पार्ट एक्सॉन का होता है, ठीक है। तो जहाँ से एक्सॉन निकलता है इस वाले पार्ट को क्या बोलते हैं? इस वाले पार्ट को बोलते हैं एक्सॉन हाईलॉक। क्या कहते हैं? एक्सॉन हाईलॉक कहते हैं इसको। ये हो गया। अब माइलिन शीथ की बात करें तो माइलिन शीथ जो होता है ये प्रोटीन होता है, ठीक है, एक प्रोटीन, एक तरह का प्रोटीन है। और ये जो होता है सेंटर में ये स्वान कोशिका होती है, ठीक है। तो स्वान सेल जो होती है इसको चारों तरफ से माइलिन शीथ ने कवर कर रखा है, ठीक है। ये क्या होता है? एक प्रोटीनेशियस स्ट्रक्चर होता है। और न्यूरॉन में जहाँ जहाँ माइलिन शीथ पाई जाती है वो वाइट कलर का होता है, ठीक है, और जहाँ नहीं पाई जाएगी वो ग्रे कलर का होगा। तो जहाँ पर माइलिन शीथ नहीं पाई जाती, यानी कि ये स्ट्रक्चर, ये वाला पार्ट, ये वा, ये वाला पार्ट, ये वाला और ये, ये सब क्या होते हैं? ये नोड ऑफ रैनवियर होते हैं, ठीक है। यानी कि जहाँ पर स्वान सेल में माइलिन शीथ नहीं पाई जाती उसको बोलते हैं नोड ऑफ रैनवियर। और जहाँ में स्वान, स्वान सेल में क्या होती है, माइलिन शीथ पाई जाती है, वो वाइट कलर का आपको दिखाई देता है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद लास्ट में सबसे नीचे आपको दिख रहा होगा ये होता है एक्सॉन का टर्मिनल, ठीक है, जिसको हम लोग टीलोडेंड्रिया भी कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया पूरा न्यूरॉन का। अब बात करते हैं न्यूरॉन में, अगर जैसे कि एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में इंफॉर्मेशन कैसे जाती है। देखिए हमारी बॉडी में लगभग 80 से 100 बिलियन, लगभग कितने, 80 से जो 100 बिलियन पाए जाते हैं न्यूरॉन, इनका काम क्या होता है, ये एक दूसरे से अटैच होते हैं। क्योंकि देखिए अगर हमने किसी चीज़, कोई रिसेप्टर हमारे संपर्क में आता है, जैसे हमने क्या हुआ गर्म चीज़ को कोई टच किया, तो जैसे हम उस गर्म चीज़ को छूते हैं तो हमारे हाथ के के अंदर जितने भी न्यूरॉन हैं वो एक न्यूरॉन क्या करेगा, उस इंफॉर्मेशन को लेगा दूसरे न्यूरॉन को दे देगा। अब कैसे देता है इसको मैं डायग्राम सबको दिखाती हूँ। जैसे ये एग्जाम को दिख रहा होगा, ठीक है, दूसरा यहाँ पे बना देते हैं एक्सॉन, जैसे ये दूसरा एक्सॉन यहाँ बन गया, ठीक है। अब ये हो गया हमारा दूसरा डायग्राम दूसरा न्यूरॉन का। तो अगर हम बात करें इसकी तो ये इसका डेंड्राइट्स है, यानी कि जो इसका टीलो वाला पार्ट है, यानी कि जो टेल वाला पार्ट है, दूसरे न्यूरॉन के किससे, डेंड्रिया वाले पार्ट से अटैच हो जाता है। ऐसे लाइन से एक दूसरे से अटैच रहते हैं, ठीक है। यानी कि एक न्यूरॉन का डेंड्राइट्स दूसरे न्यूरॉन के जो एक्सॉन का टर्मिनल पार्ट है उससे अटैच हो जाता है, ताकि क्या इन्फॉर्मेशन एक से दूसरे में ट्रांसफ़र हो सके। और ऐसे होते होते पूरे ब्रेन तक ये कनेक्ट रहते हैं आपस में, ठीक है। ऐसे पूरे बॉडी के अंदर ये बने होते हैं। और जहाँ पर एक न्यूरॉन का ये टर्मिनल वाला पार्ट दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट से मिलता है, उस जॉइंट को बोलते हैं सिनेप्टिक नोब। क्या कहते हैं उसको? उसको कहते हैं सिनेप्सिस। क्या कहते हैं? सिनेप्सिस कहते हैं, ठीक है। ध्यान रखिए कि सिनेप्सिस प्रश्न आ जाता है कि सिनेप्सिस क्या होता है। तो एक न्यूरॉन का दूसरे न्यूरॉन से जो अटैचमेंट होता है उसको बोलते हैं सिनेप्सिस। यानी कि एक न्यूरॉन का डेंड्राइट्स दूसरे न्यूरॉन के टीलोडेंड्रॉन या फिर एक्सॉन टर्मिनल से जब अटैच होता है तो उस पार्ट को बोलते हैं सिनेप्सिस, ठीक है। सिनेप्सिस की वजह से ही क्या होता है, इन्फॉर्मेशन जो होती है बाहर की इन्फॉर्मेशन यानी कि बॉडी की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो ब्रेन तक इसी न्यूरॉन के द्वारा ही पहुंचती है ब्रेन तक, ठीक है। ऐसे जाती है और फिर ऐसे ही बॉडी तक वापस ये इन्फॉर्मेशन आ जाती है। तो न्यूरॉन आपको समझ में आ गया होगा कि नर्वस सिस्टम का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट इसीलिए इसको कहा गया, ठीक है, क्योंकि बिना न्यूरॉन के कोई भी इन्फॉर्मेशन हमारे ब्रेन तक जा ही नहीं सकती है, पूरी बॉडी में फैले होते हैं न्यूरॉन, ठीक है। यानी कि जितने पार्ट्स हमारे नर्वस सिस्टम होते हैं वो हर जगह पर न्यूरॉन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। इनका यही काम होता है। तो चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं। तो हमने देख लिया कि न्यूरॉन से मिलकर बने होते हैं, न्यूरॉन क्या होता है इसका स्ट्रक्चर हमने देख लिया, ठीक है। अब जो नर्वस सिस्टम होता है इसको स्टडी की वजह से दो पार्ट में डिवाइड किया गया। एक तो है Central NERVOUS SYSTEM, सेंट्रल से नाम से लग रहा है सेंटर में पाया जाता है, और दूसरा होता है पेरीफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। नर्वस सिस्टम को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक सेंट्रल दूसरा पेरीफेरल। सेंट्रल का मतलब होता है सेंटर, पेरीफेरल का मतलब होता है किनारे। यानी कि जो CENTRAL NERVOUS SYSTEM होता है वो बॉडी के सेंटर में होता है। एक तो आपको देखिए यहाँ दिख रहा होगा जिसको कहते हैं ब्रेन, और दूसरा यहाँ आपको दिख रहा होगा सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर जो होता है स्पाइनल कॉर्ड। तो CENTRAL NERVOUS SYSTEM को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक तो ब्रेन है, दूसरा स्पाइनल कॉर्ड। इन्हीं दो पार्ट को हम क्या कहते हैं, CENTRAL NERVOUS SYSTEM कहते हैं, जो कि बॉडी के सेंटर वाले पार्ट में पाए जाते हैं। दूसरा होता है पेरीफेरल नर्वस सिस्टम, जो कि बॉडी के किनारे की तरफ, ये सारे येलो स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये सब क्या है, पेरीफेरल नर्वस सिस्टम है। ये भी दो तरह के होते हैं, सोमैटिक नर्वस सिस्टम और दूसरा होता है ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली हमारे नर्वस सिस्टम के बारे में। अब हम सीधे बात करेंगे CENTRAL NERVOUS SYSTEM के बारे में, और उसका पहला पार्ट क्या है, ब्रेन है। तो चलिए स्ट्रक्चर देख लेते हैं ब्रेन का कैसे क्या होता है। ये पूरा ब्रेन है, ठीक है। ये CENTRAL NERVOUS SYSTEM का पार्ट है, सबसे मेन पार्ट होता है CENTRAL NERVOUS SYSTEM का। तो अगर हम ब्रेन की बात करें, ये आपको ब्रेन दिख रहा होगा, ये ब्रेन का स्ट्रक्चर। आपने अखरोट देखा होगा, अखरोट को छीलने के बाद जो स्ट्रक्चर दिखता है ना, सेम ब्रेन को भी अगर ऊपर से देखो तो वैसे ही स्ट्रक्चर देखिए ऐसे दिख रहा है, ठीक है। लेकिन ब्रेन से के स्ट्रक्चर देखने से पहले हम लोग ये देखेंगे ब्रेन जो होता है ऊपर से अगर हम अपने सर को टच करते हैं तो क्या दिखाई देता है। सबसे पहले हमारे सर में क्या होते हैं, हेयर होते हैं। हेयर के नीचे एक स्किन होती है, स्किन को अगर हटा दे तो क्या दिखाई देगा, मसल्स होंगी। उसको भी हटा दे तो क्या दिखाई देगा, हड्डी दिखाई देगी, यानी कि एक स्कल होती है। क्या होती है, एक स्कल होती है, यानी कि हड्डी होती है, जिसको क्या कहते हैं, क्रेनियम कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, क्रेनियम होता है। तो ये प्रश्न पहला बनता है कि जो हमारा ब्रेन होता है यानी कि मस्तिष्क होता है वो किस हड्डी से कवर होता है, क्रेनियम से होता है, ठीक है। यानी क्रेनियम चारों ओर से, यानी कि इसके ऊपर क्या होती है, क्रेनियम की परत होती है, यानी कि जो सबसे कठोर भाग हम लोग को दिखेगा टच करने पर अपने सर को, क्या है, हड्डी दिख रही ना, वो हड्डी कौन सी, वो क्रेनियम होती है, ठीक है। अगर इस हड्डी को हटाते तो क्या दिखाई देगा, इस बोन को हटाने के बाद यानी क्रेनियम को हटाएंगे तो हमारा जो ब्रेन होता है उसके ऊपर तीन लेयर पाई जाती है। कितनी लेयर होती है, तीन लेयर होती है। एक लेयर ये, दूसरी ये, तीसरी ये, ठीक है। तीनों लेयर आपस में अटैच नहीं होती, ध्यान रखिएगा। इन तीनों के बीच में क्या होते हैं, फ्लूइड भरे होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, फ्लूइड भरे होते हैं। सबसे ऊपर की जो लेयर होती है उसको बोलते हैं ड्यूरामेटर, बीच वाले को बोलते हैं अरेक्नॉइड और अंदर वाले को बोलते हैं पायामीटर, ठीक है। मैंने सिर्फ अल्फ़ाबेट में इसका लिखा क्योंकि आपको पता होगा कौन सी लेयर होती है, क्योंकि इसकी पहली क्लास में मैं बता चुकी हूँ स्पेलिंग वगैरह हर चीज़। तो सबसे ऊपर की होती है ड्यूरामेटर, बीच की होती है अरेक्नॉइड, अंदर की होती है पायामीटर। इसका शॉर्टकट क्या हो जाएगा, डैप, ठीक है, डैप हो जाएगा। तो मैंने बताया था आपको ऐसे याद करने का तरीका, क्योंकि बाहर से अंदर की तरफ पूछ रहे हैं, अंदर से बाहर की तरफ, तो आप इसको ईजिली बता सकते हैं, ठीक है। तो dura mater, arachnoid, pia mater. Dura, इसका नाम क्या होता है, ड्यूरामेटर। तो अगर आपको ट्रिक याद करने में दिक्कत, तो ड्यूरा मतलब होता है दूर। देखिए यहाँ दूर आ रहा है ना, दूर, दूर कौन सी कौन सी लेयर होती है, ड्यूरामेटर होती है, ठीक है। यानी कि बाहर की तरफ कौन सी होती है, ड्यूरामेटर होती है। ये तीनों लेयर होती है। इन तीनों लेयर के बीच का जो स्पेस होता है उसे क्या कहते हैं, जो ड्यूरामेटर और अरेक्नॉइड के बीच का स्पेस होता है। मैं इसको दूसरे पेज में समझा देती हूँ ताकि वो क्लियर हो जाए। तो ये देखिए मैंने इसको डायग्राम बना के फिर आपको दिखा रहे हैं। तो ऊपर का ड्यूरामेटर, बीच की अरेक्नॉइड, अंदर की पायामेटर, ठीक है। तो जो ड्यूरामेटर होता है, ये ड्यूरामेटर और अरेक्नॉइड, इनके बीच का जो स्पेस होता है इसको बोलते हैं सब ड्यूरल स्पेस। क्या कहते हैं, सब ड्यूरल स्पेस। सब का मतलब होता है पहले, क्या होता है, सब का मतलब होता है पहले, तो क्या हो जाएगा, सब ड्यूरल स्पेस हो जाएगा, ठीक है। तो सब ड्यूरल स्पेस होता है इसको, इसके अंदर जो भरा होता है उस फ्लूइड को क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। क्या कहते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो ड्यूरामीटर और अरेक्नॉइड के बीच की जो स्पेस होता है उसको बोलते हैं सब ड्यूरल स्पेस। इसके अंदर जो फ्लूइड होता है उसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड, ठीक है। अब अरेक्नॉइड और पायामीटर के बीच का जो स्पेस होता है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सब अरेक्नॉइड स्पेस। क्या कहते हैं, सब अरेक्नॉइड स्पेस कहते हैं। और इसके अंदर जो फ्लूइड होता है उसको बोलते हैं सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड। क्या कहते हैं, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो होता है इसका सिक्रेशन कौन करता है, तो इसका सिक्रेशन करता है पायामीटर, ठीक है। सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो होता है इसका सिक्रेशन करता है पायामीटर, ध्यान रखिएगा। और सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो होता है इसका सबसे मेन काम होता है हमारे ब्रेन को क्या करता है, आउटर इंजरी और क्या करता है, जो शॉक वगैरह होते हैं, जितनी भी चोटें लगती हैं उनसे बचाना। यानी कि अगर हमको चोट लग जाए, कोई प्रॉब्लम होती है हमारे सर में, कोई इन्फेक्शन हो, तो उन सब चीज़ों से क्या करता है सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड हमें, हमारे सर को यानी कि हमारे ब्रेन को बचाता है, ठीक है, ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो ब्रेन पे।
ताकि कोई बाहर से इंजरी या बाहर से चोट ना लगने पाए ब्रेन को। तो ये सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड क्या करता है, बचाता है। और सबसे मेन चीज़ इस फ्लूइड का क्या होता है काम, देखिए दोनों लेयर हैं, इन लेयर इन तीनों लेयर के बीच में क्या होता है, घर्षण यानी कि फ्रिक्शन भी ना लगने पाए। इन फ्लूइड का मेन काम क्या होता है, ये फ्लूइड इनके बीच में जो फ्रिक्शन होता है, घर्षण, उनको भी रोकने का काम करते हैं ये तीनों, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अगर इन तीनों के बीच में इस फ्लूइड ना भरा होता, खाली स्थान होता, तो क्या होता, इनके बीच फ्रिक्शन या घर्षण भी हो सकता था, कोई भी इंजरी आसान से से हो जाती। लेकिन बीच में लिक्विड भरे होने की वजह से क्या होता है, यहाँ पर कोई भी इंजरी नहीं, ब्रेन तक नहीं पहुँच पाती है, ठीक है। तो जो पाया मैटर होता है इसका बहुत बड़ा योगदान है सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड बनाने में। और सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड जो होता है आउटर इंजरी और शॉक से बचाता है और एक काम और करता है। देखिए आपने पढ़ा होगा आर्किमिडीज़ की थियरी। आर्किमिडीज़ ने बताया था कि क्या होता है, हम पानी में जब तैरते तो हम डूबते क्यों नहीं है, क्योंकि जब पानी में हम तैरते हैं तो क्या होता है, हमने जो फोर्स लगा करके पानी को हटाया होता है, जितना पानी हमने हटाते हैं अपने हाथ से तैरते टाइम, उतना पानी का जो वेट होता है वो हमारे वेट के बराबर होता है। इस वजह से हम पानी में तैरते रहते हैं। सेम वही प्रोसेस होती है हमारे इस सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड के अंदर, ठीक है। इसी वजह से जो ब्रेन का जो वेट होता है लगभग चौदह सौ ग्राम के आसपास होता है हमारे ब्रेन का वेट, लेकिन हमें पता कितना चलता है, पच्चीस ग्राम, ठीक है। वरना आप खुद सोचो चौदह सौ ग्राम अगर अपने सर पे रख के घूमते तो हमें कितना भारी लगता कि हमारा सर कितना भारी है, ठीक है। लेकिन हमें अपने सर का वेट बिल्कुल भी पता नहीं चलता, और ये किसकी वजह से नहीं पता था, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड की वजह से ही होता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा आप। तो ये तो हो गया हमारे तीनों फ्लूइड की बात हो गई। अब बात करते हैं कि जो इसका जब तीनों लेयर को हटाएंगे तो तब आएगा हमारा ब्रेन, ठीक है। और जब ब्रेन आता है तो ऊपर से इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे दिखाई देता है, ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है, कुछ ऐसे दिखाई देता है, ऊपर से स्ट्रक्चर आपको ऐसे दिखाई देता है, ठीक है। तो ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहे हैं कुछ ऐसे उभरे, फिर ऐसे गड्ढे ऐसे दिख रहे होंगे स्ट्रक्चर ना, तो जो उभरे वाले स्ट्रक्चर होते हैं इसको बोलते हैं गायरी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं गायरी। और ये जो गड्ढे वाला स्ट्रक्चर इसको बोलते हैं सल्कस, ठीक है। ये दो स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। गायरी ऊपर का पार्ट होता है जो ऊपरा उभरा हुआ होता है, जो अंदर की तरफ वो क्या है, सल्कस है, यानी कि उभरा वाला पार्ट क्या है, ये सब गायरी है, और जो अंदर अंदर धसे हुआ पार्ट है वो क्या है, सल्कस है। ये दोनों पार्ट क्या करते हैं, सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं। जितना ज़्यादा सरफेस एरिया बढ़ेगा उतना ही ज़्यादा आपका माइंड क्या होगा, डेवलप उतना ज़्यादा यानी कि हो चुका है, ठीक है। तो अगर इस पार्ट को हम देखें, ये सबसे ऊपर का जो पार्ट होता है ये वाला पार्ट, इसको बोलते हैं सेरिब्रल। ये ये दो पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक है। ब्रेन अगर ऊपर से देखें तो दो पार्ट में डिवाइड होता है, सेरिब्रल हेमिस्फीयर में ये होता है, दो हेमिस्फीयर में डिवाइड होता है, ऐसे करके डिवाइड होता है, ऊपर से देखने पर दिखाई देगा हमें, दो हेमिस्फीयर में ऐसे ऐसे डिवाइड होता है, ठीक है। उसके ऊपर ऐसे स्ट्रक्चर बने होते हैं, तो दो हेमिस्फीयर में डिवाइड होता है, यानी कि इक्वल होते हैं। मैंने डायग्राम थोड़ा उल्टा बना दिया है, इक्वल नहीं दिखाई दे रहे हैं ये दोनों। तो ये दोनों कैसे होते हैं, ऐसे दो स्फीयर में डिवाइड होते हैं। ये होता है लेफ्ट हेमिस्फीयर, ये होता है राइट हेमिस्फीयर, ठीक है। तो जो लेफ्ट वाला हेमिस्फीयर होता है, यानी कि जो लेफ्ट वाला ब्रेन होता है वो हमारे राइट बॉडी को कंट्रोल करता है, और जो राइट हेमिस्फीयर होता है वो हमारे लेफ्ट साइड के बॉडी को कंट्रोल करता है। यानी कि अपने हम अगर राइट हाथ से से कोई काम कर रहे हैं या राइट पैर को उठाए कोई काम कर रहे हैं या राइट आँखों से, यानी कि राइट साइड में जितने भी बॉडी के पार्ट थे उस पार्ट से अगर कोई काम हम करते हैं तो उसको कंट्रोल कौन कर रहा है, हमारा लेफ्ट हेमिस्फीयर करता है। और राइट और लेफ्ट बॉडी के पार्ट से कोई काम अगर हम कर रहे हैं तो उसका कंट्रोल कौन करेगा, हमारा राइट हेमिस्फीयर करेगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। ये तो हो गया हेमिस्फीयर। अब बात करते हैं इस हेमिस्फीयर में जो इसका कॉर्टेक्स पार्ट, कॉर्टेक्स का मतलब होता है आउटर पार्ट, ठीक है। जैसे ये कोई सर्कल बना दिया हमने तो इसके बाहर का जो आपको लेयर ये दिख रही है क्या, कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स का मतलब होता है किनारा। तो जो हेमिस्फीयर ये आपको दिख रहा होगा एक तरफ से साइड से दिख रहा है डायग्राम में, तो इस साइड से हेमिस्फीयर इसका जो कॉर्टेक्स वाला पार्ट होता है, यानी कि सबसे ऊपरी पार्ट जो होता है वो जो होता है वो ग्रे मैटर होता है। कैसा होता है, वो ग्रे मैटर होता है। अभी पीछे मैंने आपको बताया था ग्रे मैटर का मतलब क्या होता है। ग्रे मैटर का मतलब हो गया यहाँ पर माइलिन शीथ नहीं पाई जाती, यानी कि जो यहाँ पर न्यूरॉन्स यानी कि नर्व्स पाई जाती हैं वहाँ पर माइलिन शीथ नहीं पाई जाती, इसलिए कैसा होता है ये ग्रे मैटर होता है। लेकिन इसका जो सेंट्रल पार्ट होता है हेमिस्फीयर का वो कैसा होता है, वो होता है वाइट मैटर। कैसा होता है, वो होता है वाइट मैटर। और वाइट मैटर होने की वजह से क्या होता है यहाँ पर यानी कि माइलिन शीथ पाई जाती है, यानी कि स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बना लेते हैं। अगर इसका स्ट्रक्चर हम देखिए, ये इसमें भी डायग्राम वैसे दिया है, इसका मैं डायग्राम बना के दिखाती हूँ। सपोज ये क्या ब्रेन है, ठीक है, तो इसका सेंटर में क्या होता है, ये है वाइट मैटर। क्या है, ये वाइट मैटर है और ये कैसा ग्रे मैटर है। वाइट इसलिए क्योंकि यहाँ पर माइलिन शीथ है, ग्रे इसलिए क्योंकि यहाँ पर माइलिन शीथ नहीं है। तो देखिए जिसका वाइट मैटर जितना ज़्यादा ब्रेन का बड़ा होता है, यानी कि जिस मनुष्य के ब्रेन में वाइट मैटर जितना ज़्यादा बड़ा होगा, यानी कि उसमें माइलिन शीथ वहाँ वहाँ पाई जाती है। और सबसे मेन चीज़ ये होती है उसकी, उसका माइंड क्या उतना ही ज़्यादा डेवलप माना जाता है, ठीक है। ये साइंटिस्टों ने माना है कि जिसके ब्रेन में वाइट पार्ट यानी कि वाइट मैटर ज़्यादा होता है उनका माइंड बहुत ज़्यादा डेवलप होता है, और जिनके माइंड में ग्रे मैटर ज़्यादा होता है ब्रेन के अंदर उनका माइंड कम डेवलप होता है, ठीक है। तो ये तो हमने ब्रेन के बारे में स्ट्रक्चर उसकी बात बारे में बात कर ली। अब बात करते हैं ब्रेन जो होता है उसके तीन पार्ट होते हैं। फोर ब्रेन, ये पूरा आपको दिख रहा है, ये पूरा हमारा फोर ब्रेन है, ठीक है। सबसे ऊपर का ये फोर ब्रेन यानी कि अग्र मस्तिष्क। इसके बाद आता है मिड ब्रेन, तो ये आपको मिड ब्रेन दिख रहा होगा, ये आप स्ट्रक्चर में दिख रही है, इसके अंदर अंदर की साइड में होता है, ये होता है मिड ब्रेन इसके अंदर, ठीक है। और यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पूरा पार्ट क्या है, ये है हमारा हाइंड ब्रेन, ठीक है। तो ब्रेन को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया स्टडी करने की वजह से। सबसे बड़ा पार्ट होता है फोर ब्रेन का, फिर हाइंड ब्रेन का होता है, फिर मिड ब्रेन का होता है, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा ब्रेन स्टम, ठीक है। तो ब्रेन स्टम जो होता है वो किससे मिलकर बना होता है, ये होता है मिलकर बनता है मिड ब्रेन से, mid brain plus pons varolii plus medulla oblongata, यानी कि मेडुला, पॉन्स वेरोलाई और मिड ब्रेन को मिलाकर क्या कहते हैं, ब्रेन स्टेम कहते हैं, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं हम लोग सीधे अपने अगले टॉपिक की तरफ। तो बात करेंगे पहले फोर ब्रेन की। तो जो फोर ब्रेन होता है ये दो पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक है। किसमें किसमें, सेरिब्रम में होता है और डाइएनसेफेलॉन में होता है। सेरिब्रम जो होता है वो सिर्फ फोर ब्रेन का नहीं, पूरे मस्तिष्क का सबसे लार्जेस्ट पार्ट होता है, ठीक है। यानी सबसे बड़ा पार्ट क्या होता है, सेरिब्रम होता है, ठीक है। ये लगभग टू यानी कि सिक्सटी सिक्स परसेंट भाग में हमारे ब्रेन में क्या होता है, सेरिब्रम ही फैला होता है। सेरिब्रम का मेन फंक्शन क्या होता है, याद रखिए, स्पीच, जजमेंट, Thinking and reasoning, problem solving, emotions, learning. यानी कि अगर बात करें क्रिएटिविटी, अगर पूछता है, प्रश्न आ जाता है कि क्रिएटिविटी का सेंटर हमारे ब्रेन में कहाँ होता है, तो ये सेरेब्रम में होता है। क्रिएटिविटी का सेंटर, स्पीच का सेंटर, जजमेंट करने का सेंटर। जजमेंट का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए हमने जज की बात कर लेते हैं, उसके ऊपर सामने जब कोई केस आता है तो वो क्या करता है, बहुत किसी भी केस को सॉल्व करने के लिए बहुत ज़्यादा दिमाग यानी कि बहुत ज़्यादा आपके अंदर क्रिएटिविटी, समझ हर चीज़ की होनी चाहिए, क्योंकि आपका जजमेंट क्या डिपेंड करता है कि आपने सही फैसला लिया गलत फैसला लिया, आपका फैसला सही होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे के मतलब केस, किसी भी केस के लिए ज़रूरी कि वो वकील जज वाला ही केस हो, कोई भी केस हो सकता है, किसी भी चीज़ के लिए अगर आपको जजमेंट करना है तो ये जो मतलब जजमेंट करने के लिए जो आपको कैपेसिटी मिलती है और जो सही डिसीजन लेने के जो आपके अंदर कैपेसिटी आती है वो सेरेब्रम की वजह से ही आती है, ठीक है। थिंकिंग एंड रीजनिंग, जैसे कि मतलब आप कोई टॉपिक पर आपको सोचना है, उस चीज़ को सोचने की कैपेसिटी, रीजनिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कैपेसिटी, इमोशंस, इमोशंस का मतलब हो जाएगा जैसे रोना, गाना, हंसना, ये सब चीज़ें जो होती हैं, लर्निंग, किसी चीज़ को सीखने की जो कैपेसिटी, ये सब सेरेब्रम के अंदर ही होती है, ठीक है। क्रिएटिविटी हो गई, ठीक है। जितना ज़्यादा सेरेब्रम आपका डेवलप होगा, यानी कि जितना ज़्यादा आपके अंदर वाइट मैटर ज़्यादा होगा सेरेब्रम में, उतना ही ज़्यादा क्या होगा, आपके अंदर ये सारी प्रॉपर्टी देखने को मिल सकती है, ठीक है। फिर होता है सेरेब्रम जो होता है ये भी चार लोब में डिवाइड है। तो ये अगर हम बात करें सेरेब्रम की, तो सेरेब्रम के जितने फंक्शन हमने पढ़े ऊपर अभी, वो इनके चारों लोबों के फंक्शन टोटल थे। और अगर सेरेब्रम का फंक्शन पूछा गया तो आप चारों लोब के अगर फंक्शन आपको पता है तो सेरेब्रम के फंक्शन उसी में से पूछे जाएंगे, ठीक है। और अगर चारों लोब का फंक्शन आ गया तो फिर दिक्कत हो सकती है, क्योंकि सेरेब्रम को चार लोब में डिवाइड कर दिया गया, इसलिए चारों लोब को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले आता है फ्रंटल लोब, दूसरा होता है पेराइटल लोब, तीसरा ऑसिपिटल, चौथा टेम्पोरल। फ्रंटल लोब सबसे फ्रंट है, सबसे ऊपर पाया जाता है, ठीक है, माथे से लेकर के जहाँ तक लेडीज सिंदूर लगाती है वहाँ तक का ये होता है, ठीक है। और पेराइटल लोब जो होता है उसके बाद स्टार्ट होता है और जस्ट यानी कि पीछे की तरफ जो होता है फैला होता है, ठीक है। और ऑसिपिटल जो होता है सबसे नीचे होता है, जहाँ पर हमारा ब्रेन का पार्ट खत्म होता है, ठीक है। और टेम्पोरल जो होता है कान के ऊपर पाया जाता है, ठीक है। ऑसिपिटल, तो हम बात करते हैं इन चारों की। सबसे पहले पढ़ेंगे फ्रंटल लोब के बारे में। फ्रंटल लोब जो होता है वो किसके लिए मेन होता है, वो होता है स्पीच के लिए, यानी कि ब्रोका एरिया। ये क्वेश्चन पूछता है कि ब्रोका एरिया कहाँ पाया जाता है। ब्रोका एरिया जिसका बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है उसको स्पीच देने में दिक्कत नहीं होती, उसकी स्पीच देने की यानी कि भाषण देने की कैपेसिटी बड़ी अच्छी होती है। यानी कि जो नेता लोग होते हैं उनके ब्रोका एरिया क्या होता है बहुत ज़्यादा डेवलप होता है। तो फ्रंटल लोब में स्पीच यानी कि ब्रोका एरिया पाया जाता है। प्रॉब्लम सॉल्विंग एरिया भी यहीं पर होता है फ्रंटल लोब में। प्लानिंग, प्लानिंग का मतलब किसी भी चीज़ को प्लान करना, जैसे कोई चीज़ आपको करना है, जैसे किसी की शादी है तो शादी को भी प्लान किया जाता है ना, किसी का बर्थडे उसको प्लान कर रहा जाता है, पढ़ाई करनी है आपको तो उसकी आपने प्लानिंग कर ली, स्कूल चला रहे हैं या कुछ भी कोई भी चीज़ है अगर आपको उसको प्लानिंग करनी है उसका भी एक तरीका होता है, उसको प्लान करना जिसको आता है वो फ्रंटल लोब में ही ये क्वालिटी पाई जाती है, ठीक है। रीजनिंग यानी कि किसी भी चीज़ को कारण सहित सॉल्व करना, ये रीजनिंग हो गया। ये सब कहाँ पाए जाते हैं, ये क्वालिटी सारी फ्रंटल लोब में पाए जाते हैं। और दूसरा पैराइटल लोब जो होता है वो सेंसरी परसेप्शन, परसेप्शन मतलब होता है भाव, परसेप्शन मतलब होता है पहचान, ठीक है, यानी कि सेंसरी परसेप्शन एंड इंटीग्रेशन, मतलब इसका ये हो गया कि टेस्ट, टे, अब सेंसरी का मतलब क्या होता है, हमारे पांच सेंस ऑर्गन होते हैं ना, जैसे कि हमने क्या होता है, हमारे टंग होता है, नोज़ होती है, ईयर होती है, स्किन होती है, आई होती है, ठीक है। तो इन सेंस ऑर्गन की सहायता से हम लोग जो परसेप्शन करते हैं, यानी कि जिस चीज़ की पहचान करते हैं, वो कौन कंट्रोल करता है, हमारा पेराइटल लोब, ठीक है। तो जैसे टेस्ट, खट्टे मीठा जो कड़वा कुछ भी खाते हैं, वो कुछ भी हम खा रहे हैं तो वो रिसेप यानी कि उनका जो क्वालिटी पता करती है वो पेराइटल लोब, यानी कि ठीक है, उसको मतलब कहाँ से ये चीज़ें आती हैं इन्फॉर्मेशन, ये पेराइटल लोब से इन्फॉर्मेशन इसकी आती है। हियरिंग यानी कोई चीज़ सुन रहे हैं हम लोग, हमारा सुनने का मतलब कान क्या बहुत अच्छा है जिससे हम लोग सुन सकते हैं किसी भी चीज़ को क्लियरली, तो सुनने का जो प्रॉपर्टी है वो भी पेराइटल लोब से आती है। साइट, टच एंड स्मेल, इन तीनों ही सबकी जो क्वालिटी होती है, यानी कि जो इनका कंट्रोलिंग पावर होता है किसके पास, पेराइटल लोब के पास होता है, ठीक है। उसके बाद आता है ऑसिपिटल लोब। तो ऑसिपिटल का मेन होता है विजुअल प्रोसेसिंग, यानी कि जो देखने से संबंधित है। अगर हम किसी चीज़ को देखते हैं तो देखने के बाद इसके जो सेंसरी ऑर्गन होते हैं, यानी कि सेंसरी नर्व्स होती हैं, वो कहाँ पहुँचती हैं, विजुअल लोब के पास ही आती है, ठीक है, यानी कि ऑसिपिटल लोब के पास ही आती हैं। और यहाँ के बाद इंफॉर्मेशन हमारे आंखों तक जाती है और हम उस चीज़ को देख लेते हैं, ठीक है। ये चीज़ देखिएगा, देखिए हमने जितनी चीज़ें बता रहे हैं, यानी कि ब्रेन के इस पार्ट में रिलेटेड चीज़ें होने वाली हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम किसी से बात कर रहे हैं तो क्या है, उस चीज़ को हम सुन पा रहे हैं कि नहीं सुन पा रहे हैं, कैसी उसकी आवाज़ हमारे कान तक आ रही है, वो जो सिग्नल आते हैं वो हमारे पेराइटल लोब में आते हैं, ठीक है। अगर हम किसी चीज़ को सुनते हैं, अगर हम स्पीच दे रहे होते हैं, बोल रहे हैं किसी चीज़ को, तो वो जो सिग्नल हमारे तक आता है वो फ्रंटल लोब से आता है, ठीक है। यानी कि जो सामने दिख लिख रहा है आपको चीज़ प्रॉपर्टी दिख रही है, ये ब्रेन के इसी इसी पार्ट में चीज़ें होती हैं, ठीक है, क्योंकि ब्रेन का हर एक पार्ट जो होता है सबके अलग अलग फंक्शन होते हैं। फिर आता है, ठीक है, टेम्पोरल लोब जो होता है हमारे दोनों कानों की तरफ पाया जाता है, यानी कि दोनों कानों के ऊपर पाया जाता है टेम्पोरल लोब। इसका मेन काम है अंडरस्टैंडिंग लैंग्वेज। देखिए हम लोगों ने पेराइटल लोब में क्या पढ़ा, हियरिंग के बारे में पढ़ा। हियरिंग मतलब होता है सुनना, अगर कोई कुछ बोल रहा है उसको हम सुन लिए, गाना गा रहा कोई उसको सुन लिया हमने, ये काम तो पेराइटल लोब का होता है। लेकिन वो जो गाना गा रहा है, वो जो बोल रहा है, उस चीज़ को समझने की जो कैपेसिटी आती है वो टेम्पोरल लोब से आती है, ठीक है। यानी कि अंडरस्टैंडिंग लैंग्वेज, जिसको क्या बोलते हैं, वर्कनीज एरिया, क्या कहते हैं इसको, वर्कनीज एरिया भी कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, वर् वर्निकीज एरिया जो होता है वो कहाँ पाया जाता है, हमारे टेम्पोरल लोब में पाया जाता है। ब्रोका एरिया कहाँ पाया जाता है, फ्रंटल लोब में पाया जाता है। ये दोनों एरिया बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। फ्रंटल लोब जो होता है यानी कि ब्रोका एरिया जो होता है वो स्पीच के लिए इंपॉर्टेंट होता है, और जो टेम्पोरल लोब होता है वो किसके लिए होता है, वर्कनीज, यानी कि स्पीच को समझने के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। फिर मेमोरी एक्विजन, एक्विजन का मतलब होता है स्टोरेज, यानी कि मेमोरी का स्टोरेज भी टेम्पोरल लोब में होता है, लेकिन टेम्पोरल लोब के अंदर हिप्पोकैम्पस पाया जाता है, वहाँ पर होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हिप्पोकैम्पस जो होता है वो टेम्पोरल लोब के अंदर पाया जाता है, ठीक है। तो ये मेमोरी का स्टोरेज भी करता है और फॉर्मेशन भी करता है मेमोरी का। मेमोरी का स्टोरेज का मतलब हो गया जैसे कोई भी चीज़ हमारे साथ बहुत पुरानी पुरानी घटनाएं होंगी, जब हम बचपन में रहे होंगे, कितनी सारी बातें जो हमको अभी तक याद हैं, ठीक है, तो वो सब क्यों याद है, क्योंकि वो हमारे मेमोरी में स्टोर हो चुकी हैं, ठीक है। फिर आता है फेस रिकग्निशन। रिकग्निशन मतलब होता है पहचान, यानी कि चेहरे की जो पहचान होती है, जैसे हमने किसी व्यक्ति को आज देखा फिर दस साल बाद देखा फिर भी उसको हम पहचान लेते हैं। चेहरे की जो पहचान है क्यों हो पाई? क्योंकि हमारा टेम्पोरल लोब ये हमारा अगर अच्छा है, डेवलप है, अच्छे से काम कर रहा है, तो हम कितने साल बाद भी किसी व्यक्ति को देखते हैं तो पहचान जाते हैं। तो फेस रिकॉग्निशन की प्रॉपर्टी भी टेम्पोरल लोब की वजह से आती है। ऑब्जेक्ट रिकॉग्निशन यानी किसी वस्तु को रिकॉग्नाइज, पहचान करना। परसेप्शन मतलब होता है अनुभव, ठीक है, यानी कि अगर आपको अनुभव, जैसे आपने कुत्ते को देखा, कुत्ते को देख के आपको पहचानो कि हाँ ये कुत्ता है, ठीक है। फिर आता परसेप्शन, ठीक है। फिर कुत्ते को देखकर आज आपने देखा, फिर कुछ टाइम बाद देखेंगे तो क्या हो जाएगा, आपके पास वो अनुभव कि हाँ ये कुत्ता ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। किसी भी ऑब्जेक्ट को पहचान करना, उसका परसेप्शन यानी कि उसका जो अनुभव होता है, हर एक चीज़ टेम्पोरल लोब ही की वजह से होता है, ठीक है। प्रोसेसिंग ऑडिटरी इंफॉर्मेशन यानी कि सुनने के लिए जो भी जो भी हम सुनते हैं, ठीक है, उसको समझने की जो शक्ति होती है, जो कैपेसिटी होती है, वो कौन देता है? टेम्पोरल लोब ही देता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। और ये जो सुनते टाइम हमारी जो प्रोसेसिंग होती है कान के मतलब ब्रेन तक जाती है, जो पूरा जो चीज़ हम सुनते हैं अंडरस्टैंडिंग के लिए, वो टेम्पोरल लोब में ही होती है, ठीक है। बस इतना रहिए, हियरिंग के लिए पेराइटल लोब होता है, लेकिन किसी भी चीज़ को स्पष्ट क्या बोल रहा है क्या नहीं, उसको अंडरस्टैंड करने के लिए हमारा टेम्पोरल लोब काम करता है, ठीक है। फिर तो ये हो गया सेरेब्रम वाला पार्ट खत्म हो गया। अब आता है डाइएनसेफेलॉन। तो जो डाइएनसेफेलॉन होता है ये दो पार्ट में, सॉरी तीन पार्ट में डिवाइड होता है, एपिथैलेमस, थैलेमस और हाइपोथैलेमस, ठीक है। एपिथैलेमस जो होता है सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड सिक्रेट करता है, जो कि हमारे ब्रेन का जो पायामीटर था वो भी सिक्रेट करता था। सेम काम इसका भी होता है जो काम उसका था, क्योंकि सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड का बस एक काम होता है आउटर इंजरी से हमारे ब्रेन को बचाना, ठीक है। अब ये तो थैलेमस सेकंड पार्ट होता है, ये रिले सेंटर होता है बिटवीन ब्रेन एंड बॉडी, यानी कि बॉडी से इन्फॉर्मेशन को ब्रेन तक ले जाता है और ब्रेन से इन्फॉर्मेशन को बॉडी तक पहुंचाता है, यही काम करता है थैलेमस। इसकी संख्या दो होती है। सबसे बड़ा पार्ट यानी कि सबसे ज़्यादा, मतलब अगर हम बात करें डाइएनसेफेलॉन का सबसे मेन पार्ट क्या होता है, थैलेमस ही, तो सबसे बड़ा पार्ट क्या होता है, थैलेमस होता है, ठीक है। थर्ड है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस जो होता है इसको ध्यान रखिएगा, इसको मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि जो एंडोक्राइन ग्लैंड होती है उसके मोस्टली हार्मोन को कौन स्रावित करता है, यानी कौन सिक्रेट करता है, हाइपोथैलेमस करता है। हाइपोथैलेमस के नीचे पिट्यूटरी ग्लैंड भी पाई जाती है, ठीक है। ये इसका मेन काम क्या होता है, कंट्रोल बॉडी टेम्परेचर। बॉडी को टेम्परेचर को कौन कंट्रोल करता है, ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, तो हाइपोथैलेमस करता है, ठीक है। थर्स्ट यानी कि प्यास, भूख, सटाइटी मतलब होता है जब पेट भर जाता है तो ये फीलिंग हमें कौन देता है, हाइपोथैलेमस कहता है कि अब पेट भर के बस खाना बंद कर दो। तो सटाइटी सेंटर भी हाइपोथैलेमस में ही पाया जाता है। सेक्सुअल डिज़ायर फीलिंग, जैसे मान लीजिए किसी को देखकर आपको बहुत प्यार आता है, किसी को देखकर बहुत क्या नफरत आ रही है आपके अंदर, किसी को गुस्सा आ रहा है, किसी को देखकर बहुत खुशी मिलती है, ये सारी फीलिंग जो हमारे अंदर आती है किसी भी चीज़ को देखकर या किसी व्यक्ति को देखकर या किसी वस्तु को देखकर, ये हाइपोथैलेमस की वजह से ही होती है, ठीक है। यानी कि अगर हम अपने माँ बाप भाई बहन से प्यार करते हैं, अपने दोस्तों से प्यार कर रहे हैं या किसी से नफरत करते हैं, तो ये सिर्फ हाइपोथैलेमस की वजह से होता है। जैसे लोग कहते हैं ना कि हार्ट, यानी कि हार्ट का कोई भी योगदान नहीं होता इसमें, ठीक है। हार्ट का सिर्फ एक काम होता है, ब्लड को पंप करना। अगर किसी से हम मतलब प्यार करते हैं या किसी से बात कर रहे हैं, किसी से गुस्सा हो रहे हैं, किसी से लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ें आती हैं इस टाइप की फीलिंग, तो वो सिर्फ हाइपोथैलेमस की वजह से आती है, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस ही क्या करता है, इन सब चीज़ों को, सारी फीलिंग्स को कंट्रोल करने का काम करता है। लेकिन सब में सबसे मेन जो आपका आता है वो बॉडी का टेम्परेचर। बॉडी का जो टेम्परेचर होता है आपको पता होगा 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है नॉर्मल टेम्परेचर बॉडी का। अगर फ़ारेनहाइट बात करें तो वो होता है 98.6 फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा कि बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है, तो होता है 37 डिग्री सेल्सियस। अगर फ़ारेनहाइट पूछता तो होगा 98.6 फ़ारेनहाइट, ठीक है। तो इस टेम्परेचर को मेंटेन कौन करता है, हाइपोथैलेमस करता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। लेकिन हाँ, अगर हमारे बॉडी के अंदर कोई वायरस या बैक्टीरिया एंटर कर देता है तो क्या करता है, हाइपोथैलेमस बॉडी के टेम्परेचर को बढ़ा देता है, ताकि हमको लगे कि हाँ बॉडी का टेम्परेचर बढ़ गया, यानी कि फीवर हो गया, यानी कि कोई ना कोई बाहर से बैक्टीरिया वायरस कुछ हमारे बॉडी के अंदर आ चुका है। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, फिर इलाज करवाते हैं। अगर हाइपोथैलेमस ऐसा ना करे तो क्या है, हमें कोई भी बीमारी हो जाएगी हम जान ही नहीं पाएंगे, क्योंकि मोस्टली बीमारी जो होती है उसमें क्या होता है, फीवर आ जाता है, हम समझ जाते हैं कि हाँ डेंगू हो गया है, चिकनगुनिया हो गया है, फिर मलेरिया हो गया, और चेकअप करा लेते हैं। तो हाइपोथैलेमस का बहुत बड़ा योगदान है हमारे बॉडी को टेम्परेचर को कंट्रोल करने में और हमको हेल्दी रखने में भी, ठीक है। तो इसका हाइपोथैलेमस वाला पार्ट बहुत मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब चलिए हमारा फोर ब्रेन खत्म हो गया, अब बात करेंगे हम लोग मिड ब्रेन की, ठीक है, कि मिड ब्रेन क्या होता है। तो मिड ब्रेन जो होता है ये सबसे छोटा पार्ट होता है ब्रेन का, और ये ब्रेन स्टेम का पार्ट भी है, ध्यान रखिएगा ये ब्रेन स्टेम का पार्ट भी होता है। ये दो पार्ट में डिवाइड है। पहला होता है क्रूरा सेरेब्राई, जो कि लेग के मसल्स हो, यानी कि पैरों में जो मसल्स पाई जाती हैं उसको कंट्रोल करता है, ठीक है। और दूसरा होता है कार्पोरा क्वाड्रिजेमाइना होता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो जो क्रूरा सेरेब्राई होता है ये रिले सेंटर भी होता है, क्योंकि जो ब्रेन के जितने पार्ट्स होते हैं सारे पार्ट से क्या होता है, अटैच होता है, यानी कनेक्ट होता है क्रूरा सेरेब्राई, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। और जो कार्पोरा क्वाड्रिजेमाइना होता है इसका देखिए स्ट्रक्चर कुछ ऐसे बना होता है, ठीक है, ब्रेन में ऐसे स्ट्रक्चर बना होता है। जब इसका टीएस कटिंग करेंगे, यानी कि जब इसका सेक्शन कटिंग करेंगे ब्रेन का, तो ही दिखाई देता है, ऐसे नहीं दिखाई देता, ठीक है। पीछे से वैसे लटकता अगर देखेंगे हम लोग इसका नीचे से स्ट्रक्चर दिखाई देगा, अभी मैं डायग्राम में दिखाती हूँ, पहले इसको समझा देती हूँ। तो कार्पोरा क्वाड्रिजेमाइना में चार लोब पाए जाते हैं, आपको दिख रहा होगा, एक दो तीन चार, ये चारों लोब होते हैं कार्पोरा क्वाड्रिजेमाइना में, ठीक है। जो ऊपर के दो लोब होते हैं, ये दोनों लोब, ये क्या होते हैं, ये सुपीरियर कॉलिकुलस होता है, और जो नीचे के दो लोब होते हैं उसको बोलते हैं इन्फीरियर कॉलिकुलस, ठीक है। और जो बीच में सेंटर हमको दिख रहा होगा इसको बोलते हैं सेरिब्रल एक्विडक्ट। सेरिब्रल एक्विडक्ट वही जगह है जहाँ पर क्या होता है, थर्ड और क्या होते हैं फोर्थ वेंट्रिकल आपस में मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन आता है कि थर्ड वेंट्रिकल कहाँ खत्म होता है, सेरिब्रल एक्विडक्ट में थर्ड वेंट्रिकल खत्म होता है, फोर्थ वेंट्रिकल स्टार्ट हो जाता है, यानी कि दोनों वेंट्रिकल कहाँ मिलते हैं, सेरिब्रल एक्विडक्ट में। वेंट्रिकल क्या होता है मैंने आपको बता दिया, ठीक है। एक क्या होता है, हॉलो स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर सेरिब्रल स्पाइनल फ्लूइड क्या होता है, स्टोर होता है, और सेरिब्रल स्पाइनल फ्लूइड क्या होता है, ब्रेन के एक पार्ट से दूसरे ब्रेन के दूसरे पार्ट तक, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड से ब्रेन तक हर जगह क्या होता है, इसको फ्लो भी कराया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ये मिड ब्रेन का पार्ट हो गया। अब आगे बात कर लेंगे हम लोग हाइंड ब्रेन की। तो जो हाइंड ब्रेन होता है ये भी, ये तीन पार्ट में ये भी डिवाइड किया गया। पहला पार्ट जो होता है वो होता है पॉन्स वेरोलाई, दूसरा मेडुला ऑब्लांगाटा, तीसरा होता है सेरिबेलम। ठीक है, पॉन्स वेरोलाई को बोलते हैं न्यूमेटिक सेंटर। ये थी ध्यान में कि न्यूमेटिक सेंटर का मतलब होता है ये रेस्पिरेटरी सेंटर यहीं पाया जाता है, पॉन्स वेरोलाई के पास पाया जाता है। दूसरा है मेडुला ऑब्लांगाटा, ये कंट्रोल इनवॉलेंट्री एक्टिविटी, यानी कि जितनी भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटी होती है, यानी कि जो अनैच्छिक क्रियाएं होती है, जैसे हार्ट बीट यानी कि रेस्पिरेटरी रेट हो गया, कार्डियक रेट, यानी कि जितनी भी अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं उन सबको कौन कंट्रोल करेगा, मेडुला ऑब्लांगाटा। यानी कि वॉमिट सेंटर भी यहीं पर होता है, सब कुछ यहीं पर होता है। ठीक है, धीरे धीरे अगर हम बात कर लें तो उसका वासोमोटर एरिया भी यहीं पर पाया जाता है, मेडुला ऑब्लांगाटा में पाया जाता है। और जो ब्रीदिंग सेंटर होता है वो भी यहीं मेडुला ऑब्लांगाटा में पाया जाता है। फिर बात करेंगे सेरिबेलम की। सेरिबेलम जो होता है पूरे ब्रेन का फर्स्ट लार्जेस्ट पार्ट सेरिब्रम था और सेकंड कौन सा है, सेरिबेलम है। ठीक है, जैसे सेरिब्रम था कि उसके ऊपर क्या होता है, हेमिस्फीयर पाया जाता है ना, सेम इसके ऊपर भी क्या होता है, हेमिस्फीयर पाए जाते हैं। यानी कि ये भी क्या होता है, हेमिस्फीयर में डिवाइड होता है, ऐसे दो हेमिस्फीयर में डिवाइड होता है, लेफ्ट और राइट में। ठीक है, जैसे सेरिब्रम डिवाइड था दो हेमिस्फीयर में, वैसे सेरिबेलम में दो स्फीयर में क्या होता है, डिवाइड होता है। ठीक है, सेरिब्र जो सेरिबेलम होता है इसको लिटिल ब्रेन भी कहते हैं। लिटिल ब्रेन इसलिए कहते हैं क्योंकि सेरिबेलम जो होता है लैटिन वर्ड है, जिसका हिंदी में मतलब क्या होता है, लिटिल ब्रेन होता है। ठीक है, तो ये दोनों हेमिस्फीयर जो होते हैं इसको बोलते हैं सेरिबेलम हेमिस्फीयर, और जो सेरिब्रम के ऊपर हेमिस्फीयर वो होते हैं उसको बोलते हैं सेरिब्रम हेमिस्फीयर। ठीक है, और जहाँ पर हेमिस्फीयर दोनों आपस में जुड़े हुए थे सेरिब्रम के अंदर, उसको बोलते थे कार्पस कैलोसम। क्या नाम दिया था हम लोगों ने, कार्पस कैलोसम कहते थे। और यहाँ पर यानी कि सेरिबेलम के अंदर जहाँ पे ये दोनों जुड़े होते हैं उसको बोलते हैं वर्मिस। क्या कहते हैं, वर्मिस कहते हैं। ठीक है, और यहाँ पर भी क्या होता है, कन्वोल्यूटर्स पाए जाते हैं, यानी कि गायरस और सल्कस। आपने देखा होगा स्ट्रक्चर, इसके अंदर क्या गायरी और सल्की यहाँ भी पाए जाते हैं, ऐसे उभरे उभरे स्ट्रक्चर यहाँ भी होते हैं, गायरी और सल्कस। तो गायरी सल्कस को क्या बोलते हैं, कन्वोल्यूटर्स बोलते हैं। ये क्या करते हैं, सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं। आपको पता है सरफेस एरिया जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, माइंड डेवलप होता है। तो सेरिबेलम का मेन काम होता है जो वॉलंटरी मसल्स होती हैं, यानी कि जो ऐच्छिक मसल्स होती हैं, पेशियाँ होती हैं, उनकी जो अनैच्छिक क्रियाएँ होती हैं, यानी कि ऐच्छिक मसल्स का मतलब हो गया जैसे हमारे हाथ पैर क्या होते हैं, हमारी इच्छा से काम करते हैं ना, तो इनमें जो मसल्स होंगी वो क्या होंगी, वॉलंटरी मसल्स होंगी। लेकिन ये कुछ ऐसी भी क्रियाएं करते हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती हैं। ठीक है, उनको बोलेंगे इनवॉलंटरी एक्टिविटी। तो जो इनवॉलंटरी एक्टिविटी होती है हमारी वॉलंटरी मसल्स में, उनको कौन कंट्रोल करता है, सेरिबेलम करता है। ठीक है, जैसे बॉडी का बैलेंस, अगर हम खड़े हैं तो हमारे बॉडी को एक बैलेंस में खड़े करने का काम कौन करेगा, सेरिबेलम करता है। यानी कि इंसान दो पैर पे खड़ा होता है, हमारा बैलेंस बना रहता है, हम गिरते नहीं हैं। ठीक है, क्योंकि छोटा बच्चा क्या होता है, उसका सेरिबेलम बहुत कम डेवलप होता है। देखो बच्चा दो पैर पे, पैर उसके पास भी दो होते हैं, लेकिन वो खड़ा नहीं हो पाता। ठीक है, वो चलना नहीं जाता, धीरे धीरे सीखता है, यानी कि धीरे धीरे उसका सेरिबेलम क्या होता है, स्ट्रांग होता जाता है। ठीक है, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जितना ज़्यादा हम किसी भी चीज़ को करते हैं ना, जितना ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे किसी चीज़ को, सेरिबेलम उस चीज़ के लिए उतना ही ज़्यादा क्या हो जाएगा, डेवलप होता जाएगा। यानी कि एक तरह से देखा जाए प्रैक्टिस करने से हमारा सेरिबेलम यानी कि बैलेंस करने, बॉडी को बैलेंस करने की जो क्रिया होती है वो अपने आप क्या होती है, डेवलप होती जाती है। जैसे मान लो कोई डांस करता है, एक पैर पर डांस कर रहा है, कोई दो पैर को ऊपर करके डांस कर रहा है, किसी भी तरह डांस कर रहा है, तो वो क्या होता है एक तरह से देखा जाए बॉडी को बैलेंस ही तो कर रहा है। तो इसमें हमारा सेरिबेलम वाला पार्ट बहुत रोल करता है। लेकिन ये जो रोल होता है सेरिबेलम का, ये डिपेंड करता है आपके प्रैक्टिस पे, ठीक है। जैसे बच्चा है, पहले क्या करता है, पहले धीरे धीरे खड़ा करने की कोशिश करता है, होते होते प्रैक्टिस जब उसकी बन जाए तब वो बॉडी पे मतलब दोनों पैर पे खड़ा हो जाता है। तो उसको खड़ा होने के लिए उसकी बॉडी का बैलेंस तो सेरिबेलम ने बना दिया। लेकिन ये जो क्रिया हुई है बच्चे के साथ वो उसके प्रैक्टिस पे डिपेंड कर रही है, ठीक है। तो सेरिबेलम जो होता है बॉडी को बैलेंस बना के रखता है, कोऑर्डिनेशन बना के रखता है। कोऑर्डिनेशन मतलब कोऑर्डिनेट, किसी भी चीज़ को समन्वय करना, ठीक है। जैसे आप कोई भी चीज़, जैसा स्कूल की प्रिंसिपल ही होती है वो क्या करती है, मैंने एग्जांपल आपको प्रिंसिपल का इसलिए लिया क्योंकि सबसे ईजी एग्जांपल मुझे लगता है ये, क्योंकि स्कूल का प्रिंसिपल जो होता है वो क्या करता है, वो स्कूल को मैनेज करता है कि किस पीरियड में, अगर सिक्स क्लास है तो सिक्स क्लास में पहले पीरियड मैथ का है, दूसरा हिंदी का, तीसरा हिस्ट्री का, फिर ये डिसाइड करता है कौन सा टीचर इसमें जाएगा, कौन सा एट्थ क्लास में जाएगा, हर एक चीज़ को डिसाइड करता है, यानी कोऑर्डिनेट करता है। तो इन सब चीज़ों को कोऑर्डिनेट करने के लिए भी क्या होती है, एक तरह से दिमाग कैपेसिटी होनी चाहिए। तो ये सेरिबेलम वाला पार्ट ही क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है, ठीक है। पोस्चर यानी कि अगर हम किस मुद्रा में बैठे हैं, खड़े हो रहे हैं, उस चीज़ को भी कौन कौन कंट्रोल करता है, सेरिबेलम करता है। वॉकिंग ईटीसी यानी कि चलने की क्रिया, हर चीज़ को। इवन एक क्वेश्चन ये भी बहुत पूछा कि जब इंसान मतलब ड्रिंक कर लेता है यानी कि अल्कोहल पीता है, तब भी वो अपने घर पहुंच कैसे जाता है, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको बताया था प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है, लोग अपने घर बार बार जाते हैं तो क्या होता है, हमारे दिमाग में ये चीज़ याद हो जाती है कि हमारा घर वहीं पर है, ठीक है। तो जब ड्रिंक करने के बाद क्या होता है, बॉडी का सेरिबेलम वाला पार्ट मतलब काम नहीं करता सही से, तो बैलेंस, बॉडी का बैलेंस बन नहीं पाता। इंसान क्या होता है, लड़खड़ाते हुए चलता है, गिरता है, उठता है, चलता है, चलता है, लेकिन वो अपने घर पहुंच जाता है, ठीक है। क्यों चला पहुंच जाता है, क्योंकि वो इंसान की प्रैक्टिस बन चुकी है, ठीक है। तो वो भी सेरिबेलम की वजह से ही होता है, वो अपने घर तक किसी तरह पहुँच ही जाता है, ठीक है, कहीं भूलता नहीं है रास्ता। तो चलिए इस डायग्राम में मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ। ये पूरा आपको दिख रहा होगा, ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ये क्या है, सेरिब्रम वाला पार्ट है, ठीक है। ये क्या सबसे बड़ा पार्ट क्या है, सेरिब्रम है। सल्कस और गायरी आपको दिख रहे होंगे, जो उभरा हुआ है वो गायरी है, जो अंदर धंसा हुआ क्या सल्कस है। इसी की वजह से क्या होता है, सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा सेरिब्रम का होगा, जिसका जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा उसका ब्रेन उतना ही ज़्यादा डेवलप होगा, यानी कि उसके अंदर क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा पाई जाएगी, उसकी मेमोरी उतनी ही ज़्यादा स्ट्रांग होगी, ठीक है। किसी भी चीज़ को याद करने की जो कैपेसिटी होती है यहीं पर होती है, पता है ना सबको, ये चीज़ें पता चल गई होंगी। टेम्पोरल लोब में होता है ना मेमोरी का सेंटर, तो जिसको भी चारों लोब के बारे में पता है वो अच्छे से सेरेब्रम के बारे में बता सकता है, ठीक है। तो अपने सेरेब्रम को अगर स्ट्रांग करना है तो आपको डेली प्रैक्टिस करनी चाहिए, ठीक है। अच्छे से अच्छी चीज़ सोचिए, दिमाग को अपने डेवलप करिए, तो आपका सेरेब्रम अपने आप ही स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि दिमाग को स्ट्रांग करने कोई एज नहीं होती है, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो ये तो हो गया सेरेब्रम वाला पार्ट। फिर बात करते हैं हम लोग का जो डाइएनसेफेलॉन वाला पार्ट होता है वो कहाँ पर होता है, ठीक है। तो अगर हम डाइएनसेफेलॉन की बात करें तो ये आपको दिख रहा होगा ये तीनों पार्ट, थैलेमस, एपिथैलेमस और जो हाइपोथैलेमस है, वो तीनों पार्ट आपको ये दिख रहे हैं, ठीक है। ये तीनों पार्ट यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। तो ये हमारा फोर ब्रेन यानी कि यहाँ से यहाँ तक का ये four of four brain present है। तो अगर हम बात करें इसके फोर ब्रेन की बात कर लें हमने, और फोर ब्रेन में बात कर लेते हैं इसके लोब चारों कहाँ से स्ट्रक्चर पर दिखा देते हैं आपको जरा हम। ये ऑसिपिटल लोब देखिए, ये सबसे आगे जो होता है ये फ्रंटल लोब होता है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का ये है फ्रंटल लोब, ठीक है। इसके बाद यहाँ से जो होता है ये पेराइटल लोब होता है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का ये पेराइटल लोब यहाँ से यहाँ तक का होता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ से ऑसिपिटल लोब होता है, और यहाँ पे साइड में क्या होता है टेम्पोरल लोब यहाँ पे नीचे, यानी कि साइड में कान के पास होता है ना, तो कान तो इधर साइड में आ जाएगा, तो यहाँ पर टेम्पोरल लोब होता है, कान के ऊपर पाया जाता है, ठीक है, टेम्पोरल लोब होता है। उसके बाद अगर हम बात करें मिड ब्रेन की, तो मिड ब्रेन बहुत छोटा सा होता है, ये होता है मिड ब्रेन वाला पार्ट, ठीक है। ऊपर सबको दिखाई नहीं दे रहे हैं, जो कार्पोरा क्वाड्रिजेमाइना था और क्रूरा सेरिब्राई, वो इसको अगर हम अंदर से देखेंगे उल्टा करके तो दिखाई देगा। इसके बाद नीचे आ जाता है आपका, ये होता है आपका हाइंड ब्रेन, ठीक है। ये होता है पॉन्स वेरोलाई और ये होता है मेडुला ऑब्लांगाटा, और ये यहाँ पर जो होता है ये होता है सेरिबेलम, ठीक है। क्या होता है, सेरिबेलम होता है, ठीक है, ये सेरिबेलम। अब बात करेंगे ब्रेन स्टेम की। देखिए ब्रेन स्टेम कहते हैं किसको, यहाँ से पार्ट ले करके ये इसको पूरे पार्ट को बोलते हैं सेरिबेलम, सॉरी ब्रेन स्टेम कहते हैं, सेरिबेलम नहीं, सेरिबेलम तो ये है, इसको बोलते हैं ब्रेन स्टेम। क्या कहते हैं, ब्रेन स्टेम। ब्रेन स्टेम में पूरा हमारा मिड ब्रेन आ जाता है, और हाइंड ब्रेन का अगर हम सेरिबेलम को हटा दें तो पॉन्स वेरोलाई और मेडुला ऑब्लांगाटा, ये तीनों पार्ट मिलकर क्या बनाते हैं, ब्रेन स्टेम, यानी कि mid brain plus pons Varolii plus medulla oblongata क्या बनाते हैं, ब्रेन स्टेम बनाते हैं, ठीक है। तो ये होगा ब्रेन स्टेम वाला पार्ट। अब बात करेंगे हम लोग इसकी, मतलब जो हमारा ये होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, ये कहाँ पाया जाता है, ये आपको पता होगा, ये हाइपोथैलेमस के नीचे। तो हाइपोथैलेमस आपका ये यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। इसके नीचे ये देखिए क्या होता है, ये होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, ये पिट्यूटरी ग्लैंड यहाँ पे पाया जाता है, ये हाइपोथैलेमस के जस्ट नीचे यहाँ पर लटका होता है, ठीक है। सेला टर्सिका नामक हड्डी के नीचे ऊपर होता है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड को सेला टर्सिका के अंदर ये पाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ब्रेन, इसका स्ट्रक्चर हमने पढ़ लिया। तो हमारा पूरा फोर ब्रेन यानी कि पूरा brain, fore brain, mid brain, hind brain खत्म हो गया। अब सीधे हम आते हैं अपने अगले टॉपिक पे, स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर। तो देखिए बात करते हैं स्पाइनल कॉर्ड की, ये क्या होता है, it connects brain to your lower back, यानी कि ब्रेन से लेकर के लोअर बैक यानी कि पीछे पीठ के नीचे तक हमारी, यानी कि जहाँ पर हमारी ये होता है ना टेल पाया जाता है नीचे एकदम बोन, अगर नीचे की बात का डायग्राम में दिखा रहे हैं आपको, यानी कि ब्रेन जो होता है हमारा ये यहाँ से ले करके जो अटैच करता है, ठीक है, यानी कि ब्रेन यहीं पे ख़त्म हो रहा है, यहाँ से ले करके बैक तक का क्या होता है आपका स्पाइनल कॉर्ड फैला होता है, यानी कि ब्रेन को जो हमारा बैक वाला पार्ट होता है यहाँ से अटैच करने का काम कौन करता है, स्पाइनल कॉर्ड करता है, ठीक है, यही क्या करता है, अटैच करता है। तो ये कनेक्ट करने, दूसरा पॉइंट क्या गया, spinal cord carries nerve signals from brain to body and vice versa, यानी कि जो स्पाइनल कॉर्ड होता है वो क्या करता है, नर्व सिग्नल को ब्रेन से बॉडी तक पहुंचाता है और बॉडी से ब्रेन तक पहुंचाने का काम करता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि जो spinal cord is a band of tissue, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड जो होता है टिश्यू यानी कि ऊतकों का क्या होता है, बैंड होता है, और नर्व्स का और सेल्स का, यानी कि नर्व्स सेल्स और टिश्यू मिलकर क्या बनाते हैं, स्पाइनल कॉर्ड का फॉर्मेशन करते हैं। A protective layer of bone called vertebral column covers and protect spinal cord, ठीक है। यानी कि जो स्पाइनल कॉर्ड होता है उसके चारों तरफ क्या पाई जाती है, एक बोन पाई जाती है, जिसको क्या बोलते हैं, वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं। जैसे हमारे जो ब्रेन था उसके चारों तरफ जो हड्डी होती है उसको बोलते हैं क्रेनियल ना बोलते थे, क्या बोलते थे, क्रेनियल बोलते थे, सॉरी क्रेनियम बोलते थे। और जो स्पाइनल कॉर्ड के चारों तरफ हड्डी पाई जाती है उसको बोलते हैं वर्टिब्रल कॉलम बोलते हैं, ठीक है। तो spinal cord has five main part. Spinal cord को फाइव पार्ट में डिवाइड किया गया है स्टडी करने की वजह से, ताकि इजीली स्टडी किया जा सके। पहला है सर्वाइकल जो कि नेक रीजन पे होता है, दूसरा थोरैकिक है जो कि चेस्ट पे होता है, तीसरा लुम्बर है जो कि लोअर बैक पे होता है, चौथा सैक्रम है, सैक्रल जिसे कहते हैं जो कि सैक्रम में पाया जाता है, और पांचवा है कॉक्स, क्या होता है, कॉक्सिल होता है, ठीक है। स्पेलिंग यहाँ पर गलत है, कॉक्सिल हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है, देखिए स्ट्रक्चर डायग्राम में दिखा देते हैं आपको। ये देखिए यहाँ सर्वाइकल, ये जो सर्वाइकल होता है ये टोटल कितने होते हैं, आठ पेयर होते हैं। कितने होते हैं, एट पेयर होते हैं। यहाँ पर नर्व्स पाई जाती है, नर्व्स के बारे में बाद में हम बता देंगे, तो फिर क्लास में आपने देखा ही होगा। तो स्पाइनल कॉर्ड में जो आपको पता होगा स्पाइनल नर्व पाई जाती हैं, तो आठ पेयर सर्वाइकल जो नर्व होती है वो आठ पेयर होती है, ठीक है। और ये हमारा सर्वाइकल वाला पार्ट है, स्पाइनल कॉर्ड पूरा यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है ना, तो ये सर्वाइकल वाला पार्ट है जहाँ फैला हुआ। दूसरा है थोरैकिक पार्ट। देखिए सर्वाइकल पार्ट जो गर्दन के पास पाई जाती है स्पाइनल कॉर्ड, उसको बोलते हैं सर्वाइकल वाला, यानी कि सर्वाइकल स्पाइनल कॉर्ड। और गर्दन के नीचे थोरैकिक नर्व्स, जहाँ पर क्या होता है हमारा लंग्स पाया जाता है, स्टमक वगैरह पाया जाता है, वो हो गया थोरैकिक नर्व्स। उसके नीचे अगर हम बात करें, और ये थोरैकिक कितना होता है, ट्वेल्व पेयर होता है। फिर आता है लुम्बर, लुम्बर जो होता है ये फाइव पेयर होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, फाइव पेयर। सैक्रल जो होता है ये भी फाइव पेयर होता है, और जो कॉक्सिल होता है वो सिर्फ एक पेयर होता है, ठीक है। तो थोरैकिक नीचे लुम्बर आ जाता है, ये फाइव पेयर होता है। फिर इसके जो सैक्रल आता है ये भी फाइव पेयर, फिर ये कॉक्सिल आता है। कॉक्सिल जो होता है सिर्फ एक पेयर होता है, जहाँ पीछे हमारी टेल अगर हम टच करें, एक हड्डी होती है नीचे उभरी हुई छोटी सी, जिसको हम टेल बोलते हैं, जो कि क्या है, वेस्टिजियल बॉडी है, इसको बोलते हैं कॉक्सिल नर्व, यहीं पर पाई जाती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा स्पाइनल कॉर्ड। जिस तरह ब्रेन के चारों तरफ तीन लेयर होती हैं, जिस तरह ब्रेन को तीन लेयर कवर किए होते हैं, ऊपर हड्डी होती है क्रेनियम, उसी तरह स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर जो हड्डी होती है उसको बोलते हैं वर्टिब्रल कॉलम। और तीनों लोग क्या बोलते हैं, जे सेम वही लेयर पाई जाती है स्पाइनल कॉर्ड के अंदर भी। पहला होता है ड्यूरामीटर, दूसरा होता है अरेक्नोइड और तीसरा होता है पायामीटर, ठीक है। सेम वही सीक्वेंस स्पाइनल कॉर्ड में भी होता है जो कि ब्रेन में होता है, यानी कि यही तीनों लेयर पाई जाती है और वही फ्लूइड भी यहाँ फील होते हैं जो ब्रेन के अंदर फ्लूइड होते हैं, यानी कि सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड, ताकि इसको भी क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं ये।
अब स्पाइनल कॉर्ड का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। बस एक डिफरेंस होता है कि ब्रेन के सेंटर में क्या पाया जाता है, वाइट मैटर पाया जाता है और किनारे पर ग्रे मैटर पाया जाता था। ब्रेन में ऐसा था, लेकिन इसका जस्ट उल्टा होता है। स्पाइनल कॉर्ड के सेंटर में जो होता है वो ग्रे मैटर होता है, ठीक है, और कॉर्नर या किनारे पर क्या होता है, वाइट मैटर होता है, यानी कि ब्रेन का जस्ट उल्टा होता है स्पाइनल कॉर्ड इस मामले में। तो ये देखो ग्रे मैटर आपको दिख रहा होगा जो कि चार हॉर्न का फॉर्मेशन करता है। ये दो हॉर्न जो होते हैं वो इंटीरियर होते हैं, इंटीरियर हॉर्न होते हैं, और ये दोनों हॉर्न कैसे पोस्टीरियर हॉर्न होते हैं। ये ग्रे मैटर है, ठीक है, और आपको ये वाइट मैटर दिख रहा होगा। तो ये स्पाइनल कॉर्ड के सेंटर में जो होता है वो ग्रे मैटर होता है और कॉर्नर यानी किनारे की तरफ क्या होता है, वाइट मैटर पाया जाता है, ठीक है। तो ये स्पाइनल कॉर्ड का स्ट्रक्चर हो गया। ऐसे सेक्शन कटिंग करने के बाद ही दिखाई देता है स्ट्रक्चर आपको, ठीक है। तो जो CENTRAL NERVOUS SYSTEM था उसको मैंने एक वीडियो में पूरा ख़त्म कर दिया है। जिसको स्टार्टिंग के तीनों वीडियो में क्लियर ना लगा और समझ में ना आया वो इसको शॉर्टकट में देख सकता है और समझ जाएगा, ठीक है। तो।